हलोई फरेंड्स वेलकम् टुमाय चैनल तो आज हम बना रहे हैं मोटी हरीमिर्ची का अचार फ्रेंड्स वीडियो पसंदायו तो वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और फ्रेंड्स आप लोग इसाइसे भी सरसों ले सकते हो तो अभी मिर्च को कट कर लेते हैं तो यहाँ पर यह देखे में소as काड़ा से कट करके रख लिया है मिर्चों को काट लेते हैं हम तो शचार हमारा बहुत ही टेश्टी एक तो यह से TOP grass में अभी इन मसालों को पैन में डालकर तोड़ा सा एक मिनट के लिए इसको रोष्ट कर लेते हैं भून लेते हैं जिससे मसालों में जो भी नमी होगी व्रसमासासाओं को सेकने से नमी सारी खत्म हो जाएगी और अचार हमारा लंबे टाइम तक चलेगा तो ऐसा करने से इस अचार हमारा बिल्कुल भी खराब नहीं होगा और आप इसको एक महीना दो महीने फ्रीज में रखके आराम से इस अचार को खा सकते हो तो यहां पर हमने पैन में तेल डाल दिया है उस तेल को हम गरम कर लेंगे और गरम करके ठंडा कर लेंगे तो यह देखे यहां पर मसा मसाला हमने बना के तयार कर लिया है तो चलिए अभी अचार बनाना शुरू करते हैं तो जो मसाला हमने पीसके रखावा है वह सारी मिर्चों के उपर इस तरह से डाल देंगे हम प्रेंट्स कभी सब्सक्राइब कर खाके हम बोर हो जाते हैं और कुछ तीख चटपटा खाने के लिए हम डालेंगे इसमें सफेज सिर्का वाइट विनेगर तो इससे अचार हमारा बिल्कुल भी खराब नहीं होता और जो तेल हमने गरम करके ठंडा कर लिया है वह तेल भी यहां पे हम डाल देंगे तो अभी इन सारे मसालों को मिक्स कर लेते हैं अच्छे से अचार को आम में डाल रहे हूं जो हमारा आम का अचार था उसका तेल और मसाला थोड़ा सा तो इससे अचार बहुत ही जाधा टेस्ट बढ़ा जाएगा तो यह अचार हम इंस्टैंत अचार बनारहे हैं कि जो हम डालते इसको हाथ- 있चार को खा सकते हैं अर्षरंस इसके लिए हम क् कि अचार को इसमें डाल देना है और दो मिनट के लिए हम एक साइड से इसको इसी ताह से पड़ा रहने देंगे और उपर से ढ़ग देंगे तो ऐसा कहने से क्या होगा कि अचार हमारा ऊपर से थोड़ा सा सोफ्ट हो जाएगा और यह बिलकुल एक दम बनाते ही आप इसको ख तो अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं अभी तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो अचार के ऊपर की इसकिन होती है मिर्ची की वो थोड़ी सी टाइट होती है जो मोटी हरी मिर्च होती है तो इस अचार को देखके मूह में पानी आ रहा है तो तीन-चार दिन कर मैं वेट स्क्राइब कर लीजिए दोनों तरफ से हमने इसको अच्छे से पका लिया है और अचार यहां पे हमारा उपर से मेर्च सॉफ्ट हो गई है तो अभी गैस को हम यहां पे ऑफ कर देते हैं और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे ठंडा करने के बाद में हम इसको एक एर ट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कॉमेंट करके मुझे बताइए कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी थैंक्स पर वाचिंग